और अब बाद खडगे या थरूर किसे वोट मिले बरबूर ये सवाल इस वक्त पूरा देश पूछ रहा है क्योंकि कॉंग्रेस का अगला अध्यक्ष कौन होगा उसके फैसले की घड़ी में कुछी वक्त बचा है कल गुद्वार को दिल्ली कॉंग्रेस मुख्याले में वोटों की गिंती होगी और फिर दिल्ली से कॉंग्रेस के नए अध्यक्ष का एलान होगा लेकिन बड़ा सवाल यही है कि जो भी अध्यक्ष बनेगा उससे फ्रीहंड मिलेगा या फिर अध्यक्ष ना होते हुए भी कॉंग्रेस के कमान गांधी परिवार के रुद्विर्धी घुमती रहेगी वही सवाल सौगात में मिलने वाली चुनोतियों का भी है क्योंकि यह चुनाव ऐसे समय में हुआ है जब कॉंग्रेस अपने सबसे बुरे दौर में है किसको मिलेगी कॉंग्रेस अध्यक्ष पत की कमान दिल्ली से हो का एलान कॉंग्रेस का अगला ध्यक्ष कौन होगा इसके तस्वीर बुद्वार को साफ हो जाएगी कि थरूर और मलिकर जुन खडगे में से कॉंग्रेस का अगला ध्यक्ष कौन होगा क्योंकि बुदबार को दिल्ली के कॉंग्रेस मुख्याले में बैलेट बॉक्स में पड़े वोटों की गिनती होगी जिसके बाद नया ध्यक्ष का ऐलान होगा के तो कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष के चुनाओ के लिए बीते कल जिस तरीके से मतदान हुआ उनमें दो उम्मीदवारों ने अपने नामांकन किये ते और दोनों उमीदवारों के नामों पर कल वोट पड़े जिनमें से एक है मलिकर अरजुन खड़गे और दूसरे हैं शशी थरूर अगर बात के तो कल मत गड़ना होगी जहां पर ये तय होगा कि कॉंग्रेस का अगला राष्ट्री अध्यक्ष कौन होगा क्या मलिकर अरजुन खड़गे कॉंग्रेस के अगले नय राष्ट्री अध्यक्ष होंगे या शशी थरूर ये कल मत ग तक कॉंग्रेस की अध्यक्ष बनी रही एक 137 साल के दिहास में ये छटी बार है जब अध्यक्षपत का चुना हुआ वहीं सवाल इस बात का भी है कि जो अध्यक्ष बनेगा वोसे खुद के फैसले लेने का मौका मिलेगा क्या या फिर बिना ध्यक्ष बने ही सोनिया गांधी राहूल गांधी और प्रियंका गांधी ही सुप्रीम बॉस उंग्रेस का ये तंज भाजपा के लिए था लेकिन दू अगर लोग्तांतिक प्रक्रिया कहीं जिंदा है तो वो कॉंग्रेस में क्या भाजपा में आप ये द्रिश्य देख सकते हैं ध्यक्ष की चुनाओ में रास्षी है तो मैं असपस करना चाहता हूँ कि यहां जो चुनाओ हुआ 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 वहती मित्तता पूरू माता और में लोग्तांतिक धंग से हुआ इसी से साफ है कि कोई कंप्लेन नहीं नवे प्रसत मत दानवा और बड़ी बात ये भी है कि कॉंग्रेस में अध्यक्षपत का ये चुनाओ ऐसे वक्त में हुआ जब अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रही ऐसे में थरूर और मलिकर जुन खड़गे में से जो भी अध्यक्ष बनेगा उसके सामने चुनाओतियों का पहाड होगा क्योंकि 2014 और 2022 के बीच करिब 460 बड़े नेता कॉंग्रेस का हाथ जटक चुके हैं जिसमें से 177 ऐसे हैं जो सांसद और विधायक के पत पर भी थी जबकि 222 नेता ऐसे हैं जि जब सोनिया ने अध्यक्ष पत समहालाता तब 10 राज्यों में कॉंग्रेस की सरकार थी जो 2006 में बढ़कर 16 हो गई थी मही 2022 तक आते आते अब केवल 2 राज्यों में कॉंग्रेस की अपने दंपर सरकार हैं उसे अगले पार्टी अध्यक्ष के लिए कॉंग्रेस की डूपती किनारे लगाना बहुत बड़ी चुनावती होगी, क्योंकि अगले महीने ही गुजरात और हिमाचल प्रदेश में विधान सबाचुनाओ है, वहीं लोग सबाचुनाओ में 16 महीने का वक्त है, मतलब जो भी अध्यक्षोगा उसे कॉंग्रिस के लिए हाड फैसले लिने होंगे लेकिन के ये हाड फैसले गांधी परिवार को भी मन्जूर होंगे, फिलाल सबकी नजर बुदवार को होने वाले ऐलान पर टिकी है, क्योंकि अभी दोनों ही उम्मिदवार की किसमत बैलेट बॉक्स में कैद है, अब देखना ये होगा कि कॉंग्रिस का ये काटो भरा आज किसके सिर पर आता है, व्यूर्य रिपोर्ट एबीपी गंगा